दोस्तों, क्या आप भी अपने मोबाइल में कुछ ऐसा सेटिंग करना चाहते हैं ताकि जब भी दोस्तों आपके मोबाइल पर कॉल आए तो सामने वाले का नाम लेकर रिंगटोन बजे, यानी कि सामने वाला जो बंदा जिस नाम से कॉल कर रहा है उस नाम का दोस्तों रिंगटोन आपके मोबाइल पर बजेगा, जिससे दोस्तों मान लीजिए फ़ोन कहीं रखा है, टेबल पर है या फिर पॉकेट में है, तो भी दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि कौन बंदा आपको कॉल कर रहा है, समझिए, यानी कि उसके नाम का रिंगटोन बजेगा। और ये ट्रिक के लिए आपको कोई भी ऐप डाउनलोड नहीं करना है, आपके मोबाइल के अंदर एक खुफिया सेटिंग होता है जिसे बस आपको ऑन करना है। ऑन करने के बाद दोस्तों जब भी कोई आपके फ़ोन पर कॉल करेगा ना, तो रिंगटोन के जगह दोस्तों सामने वाले का जो नाम रहेगा उस नाम का रिंगटोन बजेगा, समझ रहे हो। तो इससे आसानी से आप पता लगा सकते हैं कि आखिर कौन आपको कॉल कर रहा है। तो कैसे दोस्तों आप इस सेटिंग को अपने मोबाइल में ऑन करेंगे जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कैसे आप इस हिडन सेटिंग को अपने मोबाइल में ऑन करेंगे ताकि दोस्तों जब भी कोई आपके मोबाइल पर कॉल करे तो उसके नाम का रिंगटोन सुनाई दे। यानी कि समझ लो जब भी आपका मोबाइल कहीं रखा है, टेबल पर या फिर पॉकेट में है, आप कुछ काम कर रहे हो और किसी का भी कॉल आएगा तो उसके नाम का, उसका नाम कुछ भी हो, उसी नाम का दोस्तों रिंगटोन बजेगा, समझ लो, जिससे ईजिली आप पता लगा पाएंगे कौन बंदा आपको कॉल कर रहा है। तो ये सेटिंग दोस्तों करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में ये जो डायलर दिया है इसे आपको ओपन कर लेना है। सबके मोबाइल में दोस्तों डायलर होता है, ठीक है, तो इसे आपको ओपन कर लेना है। जो सेटिंग मैं बताऊंगा सबके मोबाइल में आसानी से मिल जाएगा, अगर नहीं मिलेगा तो कैसे आएगा ये भी मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा, बस आपको इस वीडियो को पूरा देखना है, ठीक है। तो यहाँ पर आने के बाद अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर दिया तीन डॉट, इसके ऊपर क्लिक करना है और सेटिंग्स के अंदर आ जाना है। सेटिंग्स के अंदर आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको डायलर पैड के सभी हिडन सेटिंग देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे नीचे आना है। यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा कॉलर आईडी अनाउंसमेंट, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबसे ऊपर दिया है कॉलर आईडी। अब ये दोस्तों अनाउंस कॉलर आईडी जो है आप देखेंगे तो ये नेवर पर सेट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नेवर पर सेट है। तो इसे दोस्तों आपको करना क्या है, इसे ऊपर जो सबसे ऊपर दिया है ना ऑलवेज, इस पर सेट कर देना है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब जैसे दोस्तों आप इसे ऑलवेज पर सेट कर देते हैं, वैसे दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर ये जो सेटिंग है, ये जो ट्रिक है, ये एक्टिवेट हो जाता है। लेकिन दोस्तों अगर आपके मोबाइल में ये कॉलर आईडी अनाउंसमेंट वाला सेटिंग नहीं मिलता है तो कैसे आप अपने मोबाइल में लाएंगे वो भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। और इसे मैं आपको टेस्ट भी करके दिखाने वाला हूं, तो वीडियो को स्किप मत करना। अब दोस्तों अगर आपके मोबाइल में ये नहीं आ रहा है तो आप क्या करेंगे, ये जो प्ले स्टोर है इसे ओपन कर लेंगे, ठीक है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च का ऑप्शन दिया है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप कर लेना है गूगल डायलर।
जैसे दोस्तों आप गूगल डायलर लिखेंगे तो यहाँ पर आ जाता है फ़ोन बाय गूगल, आप देख सकते हैं। ये दोस्तों जो गूगल का डायलर होता है इसे ही दोस्तों आपको अपने मोबाइल में डाउनलोड करना है, या फिर आज के समय में जितने फ़ोन आ रहे हैं सबके फ़ोन में ये पहले से ही होता है, तो इसे दोस्तों आपको यहाँ से अपडेट कर लेना है, ठीक है। अगर आपके मोबाइल में पहले से है तो आप इसे अपडेट कर लेंगे। अपडेट करने के बाद दोस्तों ये फीचर आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर नहीं है तो ऐसे में आपको इसे पूरा का पूरा डाउनलोड कर लेना है, समझ गए। प्ले स्टोर पर ये आपको मिल जाएगा। डाउनलोड करने के बाद आपके मोबाइल के अंदर दोस्तों कॉलर आईडी अनाउंसमेंट वाला ये जो फीचर मैंने आपको दिखाया है ये एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार दोस्तों आप इस ट्रिक को अपने मोबाइल के अंदर एक्टिवेट कर सकते हैं, यानी कि इसमें आपको अलग से कोई ऐप वगैरह डाउनलोड तो करना नहीं है, सिर्फ एक सेटिंग करना है, जिसके बाद दोस्तों जब भी आपके मोबाइल पर कोई भी इनकमिंग कॉल आएगा ना, जिस नाम से आएगा उसी नाम का दोस्तों रिंगटोन बजेगा, समझ लो। एकदम कमाल का ये ट्रिक है। एक बार आप अपने मोबाइल के अंदर सेट कर लो, आपको खुद पता चल जाएगा जब भी दोस्तों कोई इनकमिंग कॉल आएगा। हर कोई आपसे पूछेगा भाई आपने ये कैसे किया, ठीक है। तो अगर आपको दोस्तों यह ट्रिक, यह वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कर देना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।